लबस्कार दोस्तों स्वागत आपका माई YouTube चैनल TechApply5 में तो दोस्तों मैं आज और एक और वीडियो ले के आचोगों आपके लिए दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कि कुछी दुनों बात October के मंत में हमारे इंडिया में साउमी का एक नया स्मार्टफॉन लॉंच होने वाला जिसका नाम होने वाला साउमी Mi 10T Pro दोस्तों यह Mi 10, Mi 10T Pro और Mi 10 Lite यह तीन स्मार्टफॉन लॉंच होंगे लेकर आज की वीडियो में हम बात करेंगे Mi 10T Pro के बारे में जो कि इसका highest version है तो इसी के बारे में हम बात करेंगे के launching date बारे में सारी चीजे इस वीडियो में बताने वाला हूं तो दोस्तों वीडियो को end तक देखना है यह आप इस phone को लेने में के साथ आपको एक headphone connector भी देखने मिलता है टाइप सी क्योंकि इसमें आपको इस वाले स्मार्टफॉन में आपको headphone jack देखने को नहीं मिलेगा इसलिए आपको चार्दिंग पॉर्ट महीं 3.5 mm जैंक करेक्ट करने के लिए टाइप सी एक headphone connector भी देखने को मिल रहा है और दूस कि आपको पता ही होगा सबसे पहले बात करेंगे phone के camera के बारे में दूसरा बात करेंगे phone में दम power कितनी है और तीसरा बात करेंगे कि उसकी looking कैसी है यह तीन चीज़ें इस पर जान जाओगे और आपको पता चल जाएगा कि आपको इसको लेन चाहिए नहीं लेना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं इसके phone के camera की तो दोसस आपको इसमें back में तीन camera को communauté camera setup देखनों मिलता है जिसमें पहला camera आपको 108 megapixel का देखनों मिलता है, दूसरा camera आपको 13 megapixel का देखनों मिलता है, पको पाच-र नहीं कर सकते हो और दोस्तों मैं आपको एक और फीचर बता दूँ इस स्मार्ट फॉन के बारे में के आप इसमें दोस्तों डूल वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और इसकी साथ आप एक वीडियो क्लोन भी कुछ कर सकते हो अब बात करते दोस्तों इस स्मार्ट फॉन के फ्रें बात करते हैं प्रोसेसर आपको Qualcomm Snapdragon 865 प्रोसेसर देखने हो मिलता है और बात करते हैं यसे चार्जर रोड़ की बैटरी की तो आपको इसमें पास्टरी देखने हो मिलती है और कार्ड्र श्रॉर्ज को और जड़ा बील्ड़प नहीं करता है अप समय चार्जर और बैटरी की तो दोस्तों आपको इसमें 5,000 mAh की बैटरी देखनों मिलती है और 33W का Fast Charger देखनों मिलता है और यह 100% 59 मिनट में Full Charge कर देता है अब बात करते हैं दोस्तों फॉन की लुकिंग की तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिस्पले की तो आपको इसमें 6.67 इंच की IPS LCD ड देखनों दोस्तों यह स्मार्टफोन ओवरॉल देखा जाए तो काफी ज़्यादा एक फ्लेक्सिप स्मार्टफोन में ही आ जाता है क्योंकि प्राइज आपको देखनों मिलता है अब बात करते हैं दोस्तों इसकी लॉंचिंग डेट की तो दोस्तों यह 15 अक्टूबर को ल देखने वाली है उसमें आपको कई तरीका के अफस देखनों मिलेंगे उम्मीद है आपको इस स्मार्टफोन पर भी ऑफस देखनों मिल जाएंगे यदि आपको बेग वेडियो देखने है तो वह मेरी चैनल पर आ चुकी है और मैं आपको डिस्किप्शन में भी उसकी लिं